हे गाईज आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं OnePlus Nord Series के दो latest upcoming smartphones के बारे में जी हाँ friends कल OnePlus ने अपने दो latest upcoming smartphones का announcement कर दिया है जो कि इसकी Nord Series के अंदर आने वाले है ये smartphone सबसे पहले UK, US और European market में देखने को मिल जाएंगे और उसके बाद ये आपको Indian market में भी देखने को मिल सकते हैं तो guys आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे इनकी confirm specifications को लेकर और expected price range क्या रहने वाली है और कब तक ये आपको Indian market में देखने को मिल जाएंगे तो guys अगर आप हमारे channel पढ़ना है है तो channel को subscribe करे ऐसी ही latest videos के लिए flagship smartphones के बाद अब OnePlus target करने वाला है mid-range segment के customers को ये अपने budget range के smartphone पहले ही launch कर चुका है तो guys सबसे पहले बात करें इसके mid-range segment के smartphone को लेकर वो हने वाला है OnePlus Nord N10 5G इस smartphone की pricing आपको OnePlus Nord से कम ही देखने को मिल जाएगी और इसकी display की बात करें तो 6.4 इंचिस की Full HD Plus resolution के साथ display आने वाली है लेकिन इसमें IPS LCD display प्रोवाइड कराई गई है जो की एक downgrade रहने वाली है इसमें AMOLED अगर आपको दी जाती तो वो भी एक अच्छा option रहने वाला था लेकिन यहाँ पर आपको 90Hz का refresh rate प्रोवाइड कराया जा रहा है और इसी के साथ बात करें इसकी performance को लेकर तो इसमें आपको Snapdragon 690 का 5D chipset देखने को मिल जाता है 6GB, 128GB की storage capacity के साथ ये smartphone आने वाला है तो गैस इसमें आपको quad camera setup देखने को मिल जाता है जिसमें 64MP का primary sensor दिया गया है 8MP का ultra wide angle lens, 2MP का depth sensor and 2MP का macro sensor camera quality काफी अच्छी आपको देखने को मिल जाएगी ये तो इसके launch के बाद testing से ही पता चल पाएगा कि क्या camera quality इसमें आपको दी जा रही है और इसी के साथ front selfie camera होने वाला है 16MP का जो कि एक punch hole cutout के साथ आने वाला है बात करें battery capacity को लेकर तो 4300 mAh की battery capacity मिलने वाली है जो कि OnePlus Nord से भी बड़ी रहने वाली है 30W का fast charger support देखने को मिल जाता है 3.5mm headphone jack इसी smartphone में देखने को मिल जाएगा जो कि आपको OnePlus के और smartphones में देखने को नहीं मिलता है dual stereo speakers का support और और भी extra features के साथ ये smartphone आने वाला है तो guys बात करें इसके budget segment के smartphone को लेकर वो smartphone होगा OnePlus Nord and 100 बात करें इसकी display को लेकर तो 6.5 inches की HD plus resolution के साथ LCD display देखने को मिल जाती है और इसी के साथ जिसमें आपको processor देखने को मिल जाता है वो होने वाला है Snapdragon 460 का ये एक budget segment के smartphone में दिया जाता है और इसमें आपको देखने को मिलेगा 4GB range, 64GB की storage capacity जबकि इसमें आपको triple camera setup देखने को मिल जाता है back side में 13MP के primary sensor के साथ ये smartphone आने वाला है जबकि इसमें आपको 8MP का एक selfie camera दिया जाएगा वो भी punch hole के साथ और इसमें आपको 5000MP की सबसे बड़ी battery देखने को मिल जाती है अब तक के किसी भी OnePlus के smartphone से 18W के fast charger का support भी इसमें आपको देखने को मिल जाता है back side fingerprint sensor का support दोनों ही smartphone में देखने को मिलने वाला है dual stereo speakers का support भी इसमें आपको देखने को मिल जाता है बात करें इनकी pricing को लेकर तो N10 smartphone की pricing आपको 25,000 के राउंड देखने को मिल सकती है और जो N100 है उसकी pricing आपको 15 से लेकर 16,000 तक देखने को मिल सकती है ये global market का price है और अगर हम compare करें इसको Indian market में इंडियन market में जिस price segment में आने वाले हैं वो आपको कम ही देखने को मिल जाएगी OnePlus Nord N10 की pricing आपको देखने को मिलेगी 22,000 से लेकर 23,000 के राउंड और जो इसका N100 smartphone है उसकी pricing आपको 12 से लेकर 13,000 तक देखने को मिल सकती है तो guys आप हमें comment कर सकते हैं कि इसकी pricing क्या रहनी चाहिए और guys ये smart phones आपको November के week में देखने को मिल सकते हैं और अगर आप कोई वीडियो अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को like करें, share करें और इसी तरह कि किसी भी smart phone और technical update से जोड़ी वीडियो के लिए हमारे चैनल को subscribe करकर bell icon को press करें thanks for watching, मिलता है अपनी next वीडियो में